Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसे कि बहुत दिनों से आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि इंडिया में जितने भी IIT अभी चर्चे में रहे हैं उन पर एक वीडियो बनाया जाए, तो आज की इस वीडियो में हम टॉप 20 मोस्ट important MCQ के माध्यम से उन IITs को कवर करेंगे जो किसी न किसी कारण से इस वर्ष चर्चे में रहे हैं और करंट से रिलेटेड है। सारे ही क्वेश्चन important है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही स्पेशल वीडियोस के लिए Online Study Point 2.0 इस चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं IIT के बारे में, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो IIT से रिलेटेड हम पहले कुछ फैक्ट जान लेते हैं। IIT की स्थापना कब हुई थी? 15 सितंबर 1956 को। और एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि वर्तमान में भारत में कितने IITs हैं, तो वर्तमान में भारत में है कुल 23 IITs और इन 23 IITs में कुछ IITs हैं जो कि इस साल चर्चे में रहे हैं, जिन्हें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस शिक्षण संस्थान ने भारत का पहला स्टैंडिंग व्हीलचेयर बनाया है? मोस्ट important question. और भारत का पहला स्टैंडिंग व्हीलचेयर यह बनाया गया है IIT मद्रास के द्वारा। बात की जाए यदि IIT मद्रास की, तो IIT मद्रास की स्थापना हुई थी 1959 में। और IIT मद्रास यह है कहाँ? तो यह स्थित है तमिलनाडु में। बात की जाए यदि तमिलनाडु की, तो सबसे Important क्वेश्चन यह है करंट से रिलेटेड, जो तमिलनाडु है इसने भी हाल ही में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लागू की है और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लागू करने वाला यह भारत का पहला राज्य बन गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो के सहयोग से किस IIT ने एक अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल स्थापित करने की घोषणा की है? और इसकी घोषणा की है IIT दिल्ली ने। बात की जाए यदि IIT दिल्ली की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1961 में और यह दिल्ली में ही स्थित है। और यह जो प्रौद्योगिकी सेल है यह स्थापित किया जाएगा इसरो के सहयोग से। इसरो जो कि इंडिया की स्पेस एजेंसी है, इसकी फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। मुख्यालय कहाँ स्थित है? बैंगलोर। बैंगलोर जो कि कर्नाटक की राजधानी है और अपना ऑफिशियल लोगो लॉन्च करने वाला बैंगलोर भारत का पहला शहर है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मानसिक स्वास्थ्य से निपटने के लिए किस IIT ने एक ट्रेडमिल डेवलप किया है? और यह ट्रेडमिल डेवलप किया गया है IIT कानपुर के द्वारा। मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित जो मुद्दे होते हैं उनसे निपटने की मदद के लिए यह एक ऑनलाइन टूल डेवलप किया गया है ट्रेडमिल IIT कानपुर के द्वारा। IIT कानपुर की यदि बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी 1959 में और यह उत्तर प्रदेश में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस IIT ने अभी हाल ही में अपना पहला एंडामेंट फंड लॉन्च किया है? और यह एंडामेंट फंड लॉन्च किया गया है IIT दिल्ली के द्वारा। और लॉन्च किया कब गया है? 31 अक्टूबर 2019 को अपने स्वर्ण जयंती के दीक्षांत समारोह में। IIT दिल्ली जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए स्मार्टफोन बेस्ड सिस्टम का डेवलपमेंट किया है? और स्मार्टफोन बेस्ड सिस्टम इसको डेवलप किया गया है IIT हैदराबाद के द्वारा। और इस इस सिस्टम के थ्रू इंडिकेटर पेपर के थ्रू दूध में अम्लता के स्तर को पता लगाया जा सकेगा, जिसे डेवलप किया गया है IIT हैदराबाद के द्वारा। बात की जाए यदि IIT हैदराबाद की तो इसकी स्थापना हुई थी 2008 में और यह है कहाँ? तो यह स्थित है तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT के शोधकर्ताओं ने दुनिया का पहला ब्रेन एटलस विकसित किया है? और यह विकसित किया गया है IIT हैदराबाद के द्वारा। तो ये भी आप याद रखिएगा, IIT हैदराबाद के बारे में मैंने आप लोगों को अभी बताया है। और इस रिसर्च के बारे में आप लोग बता दूं, इस रिसर्च से यह पता चला है कि जो ईस्ट और वेस्ट देशों में लोग रहते हैं, यदि उनसे कंपैरिजन किया जाए तो इंडिया के लोगों का जो दिमाग होता है वह लंबाई, चौड़ाई और घनत्व यानी कि लेंथ, विड्थ और डेंसिटी तीनों ही मामलों में कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT के छात्रों ने केयर फॉर यू नामक एक एप्लीकेशन विकसित किया है? और केयर फॉर यू यह एप्लीकेशन डेवलप किया गया है IIT खड़गपुर के स्टूडेंट्स के द्वारा। और केयर फॉर यू यह एप्लीकेशन है क्या? तो बेसिकली यह बुजुर्ग व्यक्तियों की देखभाल के लिए यानी कि सीनियर सिटीजन की देखभाल के लिए डेवलप किया गया है IIT खड़गपुर के द्वारा। बात की जाए यदि IIT खड़गपुर की तो इसकी स्थापना हुई थी 1951 में और यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नकली मुद्रा का पता लगाने के लिए किस IIT के छात्रों ने एक इमेज प्रोसेसिंग एप्लीकेशन डेवलप किया है? और यह इमेज प्रोसेसिंग एप्लीकेशन यह डेवलप किया गया है IIT खड़गपुर के द्वारा। किस लिए? नकली मुद्रा का पता लगाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई तकनीक में एक पूर्ण स्नातक कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है, यानी कि ग्रेजुएट प्रोग्राम? किस IIT के द्वारा यह ग्रेजुएट प्रोग्राम स्टार्ट किया जाएगा? और यह स्टार्ट किया जाएगा IIT हैदराबाद के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT शोधकर्ताओं ने बिना लैब टेस्ट के बैक्टीरिया का पता लगाने के लिए एक पोर्टेबल डिवाइस विकसित किया है? तो यह पोर्टेबल डिवाइस विकसित किया गया है IIT गुवाहाटी के द्वारा। इसके थ्रू बिना लैब टेस्ट के बैक्टीरिया का पता लगाया जा सकेगा। बात यहाँ पर आई है गुवाहाटी की, तो गुवाहाटी से रिलेटेड दो फैक्ट आप ज़रूर याद रखिएगा। पहला यह, गुवाहाटी में स्थित है माजुली द्वीप, जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। दूसरा आप ये याद रखिएगा, जो गुवाहाटी रेलवे स्टेशन है यह सौर ऊर्जा से संचालित भारत का पहला रेलवे स्टेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT ने ग्लोबल स्टूडेंट सोलर असेंबली का आयोजन किया? और ग्लोबल स्टूडेंट सोलर असेंबली इसका आयोजन किया था IIT बॉम्बे ने। कब किया था? 2 अक्टूबर 2019 को, यानी कि गांधी जी की 150वीं जयंती पर। गांधीवाद की विचारधारा को बढ़ावा देने के लिए IIT बॉम्बे ने ग्लोबल स्टूडेंट सोलर असेंबली का आयोजन किया था। बात की जाए यदि IIT बॉम्बे की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1958 में और यह महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चिकित्सा अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए AIIA ने किस IIT के साथ MOU पर हस्ताक्षर किए हैं? MOU यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, यह हस्ताक्षर किए गए हैं IIT दिल्ली के साथ। हस्ताक्षर किए किसने हैं? AIIA ने। यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म बनती है all India institute of Ayurveda. इसी ने ही IIT दिल्ली के साथ MOU पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने किस IIT के साथ अपशिष्ट प्रौद्योगिकी यानी कि गार्बेज टेक्नोलॉजी के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए MOU पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यह समझौता भी किया गया है IIT दिल्ली के साथ ही अपशिष्ट प्रौद्योगिकी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के कितने यूनिवर्सिटी को IOE यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस इसका दर्जा दिया गया है? तो कुल पाँच यूनिवर्सिटीज़ को यह दर्जा दिया गया है। यह पाँच यूनिवर्सिटी है कौन कौन सी? IIT Madras, BHU, IIT Kharagpur, Delhi university और हैदराबाद यूनिवर्सिटी। अच्छा, यह IOE इसका दर्जा दिया किसने है? यह दर्जा दिया गया है MHRD के द्वारा। और आप लोगों को यह भी मालूम होना चाहिए कि हमारे HRD मिनिस्टर यह है कौन? इनका नाम है रमेश पोखरियाल निशंक और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है हरिद्वार। तो ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क, इसमें कौन सा इंस्टीट्यूट पहले स्थान पर था? और नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क इसमें पहले स्थान पर था IIT मद्रास, दूसरे स्थान पर था IIT बैंगलोर और तीसरे स्थान पर था IIT दिल्ली। जो IIT बैंगलोर है यह पिछले वर्ष यानी कि 2018 में पहले स्थान पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर यह किस IIT ने लॉन्च किया है? तो भारत का पहला स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर यह लॉन्च किया गया है IIT मद्रास के द्वारा। अच्छा, इस स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर का नाम क्या है? इसका नाम है शक्ति, जो कि IIT मद्रास के द्वारा डेवलप किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत में कितने आईआईटीज़ हैं? तो अभी मैंने बताया है वर्तमान में है कुल तेईस आईआईटीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र शहर जहां पर IIT और आईआईएम दोनों ही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और भारत का एकमात्र शहर इंदौर है जहां पर IIT भी है और आईआईएम भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन सा इंस्टीट्यूट पहले स्थान पर रहा? तो कुछ समय पहले ही क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की गई थी जिसमें पहले स्थान पर रहा IIT बॉम्बे, दूसरे स्थान पर IIT दिल्ली और तीसरे स्थान पर IIT बैंगलोर। यह ओवरऑल वर्ल्ड की बात की जा रही है जिसमें IIT बॉम्बे का स्थान रहा 152, IIT दिल्ली इसका स्थान रहा 182 और IIT बैंगलोर यह था 184th पोजीशन पर। आप लोगों को ये बताना है कमेंट बॉक्स में कि क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा इंस्टीट्यूट था। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में कविता गोपाल को भारत का राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यह किस IIT से बिलोंग करती हैं? इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है कविता गोपाल, क्योंकि यह भारत का राष्ट्रपति पुरस्कार पाने वाली पहली छात्रा बनी है और यह बिलोंग करती हैं IIT मद्रास से। इसके बारे में मैंने आप लोग बताया भी था कि अभी हाल ही में IIT मद्रास ने अपना फिफ्टी सिक्स्थ कॉन्वोकेशन यानी कि दीक्षांत समारोह सेलिब्रेट किया है, जिसमें कविता गोपाल को इस उपाधि से सम्मानित किया गया था। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे चर्चित IIT से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 एमसीक्यू, जिसमें मैंने आप लोगों को सारे ही फैक्ट क्लियर किए हैं। आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है और जिस डिटेलिंग और जिस एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ आप लोगों को मैंने पढ़ाया है, सेम उसी डिटेलिंग और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ Online Study Point की मास्टर PDF, ईयरली PDF और मंथली PDF दोनों ही अवेलेबल है। आप Online Study Point के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आप लोगों को एक लिंक मिलेगी जहाँ से आप यह PDF को Download कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो शेयर ज़रूर करिएगा और सपोर्ट ज़रूर करिएगा और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं यह भी ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.